बहुत दिन हो गए थे बिछिया की वीडियो एक भी नहीं आई है। मुझे लगता है कि इस साल में मैं बिछिया की वीडियो तो देना ही भूल गई हूँ। पिछले दो तीन सालों से तो मैं एनी टाइम आप लोगों के साथ नई नई बिछिया की कलेक्शन आप लोगों के साथ शेयर करती थी। ये मेरी चांदी की बिछिया है जो कि मेरी मम्मी मुझे मेरे एक भाई या बहन की शादी के रस्म के वक्त दी थी, शायद पिछले साल ही मुझे मिला था। एक रस्म होता है जिसमें ना शादी के वक्त जो बहन होती है वो दाल पीसती है, उड़ीद का दाल, ठीक है, शादी में जो रस्म होती है, तो उसी में मुझे ये बिछिया मिली थी एक पेयर, जो कि आपने बहुत बड़ी देखी। ये pink color की Nailpolice भी आज मैं लगाने वाली हूँ। देखिए अभी मैं पिछले ही वीडियो में आपको दिखाई थी कि मेरा जो नाखून है ना वो धीरे धीरे ख़राब हो रहा है, जबकि मैं इतना महंगा माइग्लेम का यूज़ कर रही हूँ Nailpolice रिमूवर। वैसे क्या करूँ, मुझे कंटिन्यू यूट्यूब पे रहना है तो Nailpolice छुड़ानी भी पड़ती है, Nailpolice लगानी भी पड़ती है, आलता भी लगाना पड़ता है। तो ऐसे में मेरे जो नाखून है वो तो ख़राब होंगे ही, ये आपको पता है। अब रही बात केयर करने की, तो इसकी केयर तो मैं करती ही हूँ, क्योंकि नाखून वगैरह जो भी है मैं अपना पैर का ख्याल बहुत वैसे नहीं रखती हूँ, लेकिन हाँ गंदा होने से ज़रूर बचाती हूँ। जैसे हमेशा स्लीपर पहन के चलना, घर के बाहर भी घर के अंदर भी, ये सारे काम मैं करती हूँ। देखिए अभी कंटिन्यू अगर जैसे देखा जाए तो मैं आप लोगों के साथ Nailpolice की भी वीडियो शेयर कर रही हूँ। आप लगातार देख रहे होंगे कि मैं डिफरेंट डिफरेंट कलर ही यूज़ कर रही हूँ। एक ही Nailpolice मैं लगाकर आपको दिखा भी नहीं रही हूँ, क्योंकि ऑलरेडी मेरे पास नई नई Nailpolice पड़ी हुई है। अगर मैं चाहूँगी तो वो पहले ख़त्म हो जाए फिर तो मैं आपको री वीडियो दूँगी, मतलब कि जो लगाया हुआ Nailpolice है वही। खैर यहाँ पे आज मैंने घुंघरू वाली पायल पहन ली है, ये तो आर्टिफिशियल है, ये आप लोगों को भी पता है, लेकिन जो आज मैं बिछिया पहनने वाली हूँ वो चांदी की है, ये आपको बिल्कुल भी आर्टिफिशियल नहीं है। तो ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी है। और पता है आ, मैं जो इसके पहले बिछिया पहनी थी जो खोल दी, तीन तीन डिज़ाइन वाला, तीन पत्ती वाला था ना, जो का डायमंड लगे हुए थे ऊपर, मतलब ओरिजिनल डायमंड <laughs> नहीं थे, तो वो पहन ली, काफ़ी दिन हो गया। तो मैं सोची ना कि मेरे पास और भी बिछिया हैं रखे हुए नए नए, आखिर मैं कब पहनूंगी, मर जाऊंगी तब तो पहनने नहीं आऊँगी और रखा ही रह जाएगा कि अरे नया है। हम लोग महिलाएं क्या करते हैं ना, सोने चांदी की चीज़ें या फिर और भी कुछ चीज़ें ना हम लोग बहुत संभाल संभाल के रखते हैं कि स्पेशली ओकेज़न में पहनेंगे, उस टाइम पहनेंगे, छठ में पहनेंगे, दशहरा में पहनेंगे, तो शादी में पहनेंगे। लेकिन होता क्या है, इतनी ज़्यादा हड़बड़ाहट होती है कभी-कभी कि हम लोग पहन नहीं पाते। अभी मेरा इतना स्पेशल सा तीज त्यौहार चला गया, ठीक है, उसमें मैं बिछिया भी नहीं पहन पाई, ना पायल ही मैं चांदी का चेंज कर पाई। मतलब चांदी का तो पायल था लेकिन बिछिया मैं चेंज नहीं कर पाई। मुझे मन था ना कि मैं नई नई बिछिया पहनूंगी, वो तो मिस हो गया। अब इधर मैं सोची थी ना कि जितिया पूजा रहेगा ना तो उसमें मैं, जैसे कि जितिया पूजा में दिन भर फास्टिंग होता है, निर्जला व्रत ही होता है उसमें भी, तो मैं सोची थी कि मैं नहा करके अच्छे से साड़ी नई वाली पहन लूँगी और बिछिया पहन करके और आप लोगों को ये वीडियो दूँगी। लेकिन क्या करूँ, आ, मेरी ना बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई थी, सर्दी बहुत हो गई थी और मेरा ना अजीब अंदर से तबीयत ख़राब लग रहा था, जिसमें मुझे कुछ भी करने का मन नहीं कर रहा था। तो उस दिन पता है मैं वीडियो आप लोगों के लिए नहीं बना पाई और मैं बस निर्जला व्रत रख ली और अगले दिन मैं नहाई थी। तो अगले दिन नहा, हमारी तरफ मेरे मायके में मेरी मम्मी ना मतलब दिन भर फास्टिंग में रहती है और अगले दिन नहा करके चील और सियार को बहुत सारा खाना बना करके देती है। तो वो चीज़ जो आज वीडियो आपको दिखा रही हूँ ना, ये चीज़ मैं जीतिया के दिन करने वाली थी पर नहीं कर पाई। आज ये मेरी मम्मी का ही साड़ी है और इसी साड़ी के साथ आज मैं pink color की Nailpolice आपको लगा कर दिखा रही हूँ। ये जो Nailpolice है इसी का एक और कलर आप लोगों को लगा कर दिखा चुकी हूँ, जो कि ग्रे कलर था, वो मैं आपको लगा कर दिखा चुकी हूँ। वो काफ़ी अच्छा कलर था, इसके साथ ही यही सेम ब्रांड का था। उसको जब मैं लगाई थी ना तो उस वक्त तीज के पहले ही लगाई थी, तो मेरे पार्लर में जितने भी कस्टमर आ रहे थे ना सब लोग बोल रहे थे कि आपकी Nailpolice बहुत अच्छी लग रही है, बहुत अच्छा कलर लग रहा है। तो आ, किसी ने पूछा कि कहाँ से ली हैं आप, तो हमने यही बोला कि मेरी मम्मी मुझे दी है। आ, फिर किसी लोगों ने कहा ना कि लिंक है क्या इसका, तो नहीं ये मुझे नहीं पता। और फिर मैं इसको ऑनलाइन भी सर्च करी पर ये Nailpolice मुझे मिली नहीं। शायद हो सकता है लोकल है तो लोकल बहुत सारे ब्रांड होते हैं, तो मैं कह नहीं सकती। काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा है। मैं यहाँ बगल में ना फ़ैन चला ली थी क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा थी, मैं मेकअप वगैरह भी करी थी तो मैं चाहती नहीं थी कि मेरा मेकअप बहे। और दूसरी बात ये कि मेरी Nailpolice जल्दी सूखती नहीं है, तो मैं इसलिए पंखा चला करके बैठ गई थी कि Nailpolice लगाते जाऊँ और मेरा Nailpolice सूखते भी जाए। तो अभी वन कोट लगा रही हूँ, अभी मैं आपको दो कोट भी लगा कर दिखाऊँगी। ये जो आज मैं साड़ी पहनी हूँ ना, ये है सुपर मूंगा कोटा साड़ी और ये बिल्कुल ऐसे नेट की तरह होता है, लेकिन ये कॉटन होता है। और ये मेरी मम्मी की साड़ी है जो पिछले साल जब आई थी ना वो सावन के वक्त तो पूजा करी थी, तो उसके बाद ये साड़ी नहीं लेके गई कि अगर बीच में मुझे आना हो या फिर तुमको अगर पहनना हो तो पहन लेना, क्योंकि पता है मेरे जो बहुत सारे रिलेटिव्स हैं ना उन लोगों को पता है कि मैं वीडियो बनाती हूँ, तो वो लोग चाहते हैं कि ले लो साड़ी पहन लो, ये पहन लो, वो ले लो। मेरी भाभी भी ऐसी करती है, वो भी मुझे बहुत सारा सामान देते रहती है कि वीडियो बना लीजिए, मेरे पास ये साड़ी है, मेरे पास ये ज्वेलरी है, मेरे पास ये पायल है, बना लीजिए। यहाँ तक कि जहाँ अभी मैं रहती हूँ ना वहाँ पे भी मेरी फ्रेंड्स लोग आ, मतलब हमेशा तैयार रहती है कि अगर आपको लेना है तो मेरी पायल ले लीजिए वीडियो बनाने के लिए, अगर लेना है तो मेरी अंगूठी ले लीजिए। सोने की चांदी की सब देने के लिए तैयार रहते हैं, लेकिन मुझे सोने चांदी की चीज़ें लेने में ना बहुत ज़्यादा डर लगता है। चांदी की तो मैं ले लूँ पायल, लेकिन सोने की चीज़ मुझे लेने में बहुत डर लगता है कि अगर मेरे से भूल गया तो फिर क्या होगा।
जहाँ तक हो पाता है, अगर मैं उनके घर पहुँच गई तो उनके घर ही पहन करके वीडियो बना लूँगी, फिर वापस रिटर्न कर देती हूँ। तो आपने बहुत सारे मेरे पास पायल की कलेक्शन देखी होगी कि अगर जो वन टाइम अगर आपने देखी है ना तो वो शायद किसी और की है, और किसी और की भी होती है तो मैं आप लोगों को बता ही देती हूँ। तो <laughs> ये मेरी मम्मी का साड़ी है जो यहीं छोड़ दी थी। एक साल से तो मैं पहनी नहीं, बीच में एक बार ट्राई करी थी पिछले ही साल, तो मुझे ब्लाउज़ नहीं आ रहा था। इधर बीच जब मैंने एक बार और ट्राई करी ये ब्लाउज़, तो फिर मुझे अभी आज ही के दिन तो मुझे ना ये आ गई और अब मैं पूरा कंफर्टेबल हूँ इस ब्लाउज़ के साथ पहन करके। तो ये साड़ी मुझे बहुत अच्छी लगी, तो इस साड़ी के साथ ना आपको शायद एक दो और वीडियो मिल जाएगी। खैर आज के दिन मैंने ढेर सारी वीडियो बनाई है, तो आपको और भी वीडियो इस साड़ी के साथ मिलेगी। वैसे ये कलर आपको कैसा लगा? ये कलर जो है ना एकदम pink color है, पर वो आपका ना वो मतलब मन को बहुत सुकून देने वाला कलर है। बिल्कुल ही चटक मटक सा कलर नहीं है पिंक। जैसे साड़ी का कलर है ना थोड़ा सा क्या है लाइट वाला पिंक है, लेकिन ये जो पिंक है ना ये आप पीच कलर बोल सकते हो। ये पीच कलर यहाँ दिख रहा है बट पीच कलर है नहीं, पिंक वाला ही है, लेकिन थोड़ा सा ना सोबर सा पिंक है, बहुत अच्छा लग रहा था। और इसका क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है, जल्दी छूटता नहीं है। तो मुझे तो ये Nailpolice बहुत पसंद है, साथ में ये बिछिया भी बहुत पसंद है। तो ये बिछिया अभी मैं पहन ली हूँ और ये दोनों बिछिया मेरी चांदी की ही है। ये जो काफ़ी बड़ी सी है, इसका प्राइस तो मैं नहीं बता सकती हूँ कि कितने का है, क्योंकि आपको तो बताया ही कि मुझे ये बिछिया मुझे गिफ्ट में मिला है, मेरी मम्मी मुझे दी थी एक रस्म निभाने के तौर पे। और यहाँ पे मैं सेकंड कोट लगा रही हूँ। और जो बगल में आप बिछिया देख रहे हो ना, ये चांदी की घुंघरू वाली है। ये शायद साढ़े चार सौ के लगभग का ये मुझे बिछिया मिला था। ये मैं डाल्टनगंज में, मतलब मेरा जो मायका है ना डाल्टनगंज, वहीं पे मैं ली थी। ये साउंड भी करती है क्योंकि इसमें घुंघरू है। एक जगह मैं पढ़ी थी कि औरतों को घुंघरू वाली बिछिया नहीं पहननी चाहिए, इस पर आप लोग क्या कहोगे? क्या मुझे घुंघरू वाली बिछिया नहीं पहननी चाहिए या फिर पहननी चाहिए? आप लोग बताइए। हाँ, एक बात और कहना चाहूँगी, मैं जो बिछिया पहनी थी ना बहुत अच्छे से फिक्स नहीं करी थी, तो ये बार बार अभी आप वीडियो में देखोगे कि बार बार ये घूम जा रही है, कभी उंगली के दाईं तरफ, कभी बाईं तरफ, कभी बीच में, तो इस तरह से टेढ़ी हो जा रही थी। तो ये मुझे बार बार देखने को मिल रहा था। तो इसके बाद एक और वीडियो आएगी जिसमें मैं ये बिछिया ना प्लास, जो प्लास होता है ना, उससे इसको फिक्स करूँगी। तो उस वीडियो को देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। उसमें आप लोगों का फेवरेट, जैसे आप लोग बोलते हो ना कि सोल की वीडियो लाइए मैम, तो वो आपको देखने को मिलेगी। मतलब वो मैं स्पेशली बनाई नहीं हूँ, वो बन गई है।
तो वो मिलेगी। तो यहाँ पे मैं <laughs> जब पैर ऐसे कर रही थी ना तो मेरे मन में इतना डर लग रहा था ना, ये बार बार बिछिया टेढ़ी क्यों हो जा रही है, बार बार ये इधर क्यों हो जा रही है। तो मैं एकदम डरी सहमी सी थी ना कि मेरा बिछिया एकदम फिक्स रहे, बीच में रहे, इधर उधर ना जाए। लेकिन मजाल है वो फिक्स रहे, वो बार बार कभी टेढ़ी मेढ़ी हो जा रही थी, तो मुझे बहुत परेशानी हो रही थी। देखिए अभी मैं चल रही हूँ ना, फिर मेरी बिछिया देखिए टेढ़ी हो रही है, देखिए इस पैरे की नहीं पीछे वाली, ये देखिए, देखिए टेढ़ी हो रही है। तो जब तक बिछिया को अच्छे से फिक्स नहीं किया जाए तो वो ठीक ठाक रहता नहीं है। पता है बहुत सी लेडीज़ लोग को पसंद होता है जो बिछिया होती है ना वो गोल गोल घूमता रहे। बहुत लोगों को घूमने वाली बिछिया पसंद है, मतलब कि थोड़ा ढीला ढाला रहे, गोल गोल घूमता रहे, कोई दिक्कत नहीं हो उन लोगों को। और बहुत लोगों को क्या होता है ना, नो, वो घूमना नहीं चाहिए, एक जगह ही केवल फिक्स रहे, इधर उधर ना घूमे। तो मैं भी उसी कैटेगरी में हूँ। मुझे ना बिछिया गोल गोल घूमने वाली बिल्कुल पसंद नहीं है, मुझे बिछिया ऐसी चाहिए जो एक जगह फिक्स रहे। तो बिछिया पहनने के लिए भी मेरी जो नानी है ना वो कहती है कि बिछिया को एकदम उंगली का बीच में पहनना चाहिए, एकदम जड़ के पास, उंगली का जो जड़ के पास नहीं पहनना चाहिए, बीच में पहनना चाहिए। तो शुरू शुरू जब मैं नई थी ना तो मैं एकदम बिछिया ना एकदम पीछे पहनती थी, एकदम पीछे, बीच में नहीं पहनती थी। लेकिन अब क्या है, अब धीरे धीरे पहनते पहनते रियलाइज़ हुआ कि नहीं, सच में मेरी नानी सही कहती थी, बिछिया जो है ना वो बीच में ही पहनना चाहिए। बीच में कहने का मतलब उंगलियाँ, उंगली जो है ना मेरी, तो नाखून से आगे और जहाँ से नाखून शुरू होती है उसके पीछे, यानी बीच में पहननी चाहिए, जहाँ की अभी मैं पहनी हूँ। तो ये बिछिया का डिज़ाइन आपको कैसा लगा, और इसको अभी मैं कंटिन्यू पहनने वाली हूँ, तो आने वाली और भी वीडियो में यही आपको देखने को मिलेगा। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो बहुत बहुत धन्यवाद। आप जो मेरे चैनल पे आए, सब्सक्राइब किए और मेरी वीडियो देख रहे हैं, मेरी वीडियो को लाइक कर रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। वेलकम है मेरा चैनल पे। और जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों को मैं इसी तरह की वीडियोस देती रहती हूँ। अगर आप लोगों को कोई सुझाव हो तो आप मुझे सुझाव दें कि मैं और किस तरह का वीडियो लाऊं कि मेरा चैनल एकदम ग्रो कर सके, एकदम रॉकेट की तरह। और pink color की जो Nailpolice है वो मैं काफ़ी लंबे समय के बाद लगाई हूँ, तो आप लोग Nailpolice बताइएगा कि कैसी लगी, बिछिया कैसी लगी, दोनों बिछिया कैसी लगी और Nailpolice कैसा लगा, और मेरी मम्मी की साड़ी कैसी लगी <laughs> ये भी आप लोग बता दीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे जो बड़ी वाली बिछिया है ना, ये बहुत ही खूबसूरत है, मुझे ना बहुत अच्छा लग रहा था। मेरे पैर में अभी तो दो बिछिया हैं, लेकिन इसके बाद मैं एक खोल दूँगी घुंघरू वाली और एक ही पहनने वाली हूँ, मतलब डेली वेयर में। वैसे डेली वेयर में तो बहुत छोटी छोटी पहननी चाहिए, लेकिन नहीं, मेरे पैर बड़े हैं, मेरी उंगलियाँ बड़ी हैं, तो मैं छोटी क्यों पहनूँ, मैं बड़ी ही पहनूँगी। और मुझे मिला है तो मैं मरने के बाद का इंतज़ार नहीं करूँगी, मैं इसको रखे नहीं रहूँगी अलमीरा में कि चलो संभाल के रखी हूँ, नहीं, मैं इसको पहनूँगी। जीवन चार दिन की ज़िंदगी है, जी लेना चाहिए। ज़िंदगी का कोई पता नहीं, अच्छे से एंजॉय करना चाहिए। जो चीज़ है उसको पहनो, जो चीज़ नहीं है उसके बारे में नहीं सोचना चाहिए। तो मेरा यही मानना है कि अगर मेरे पास कुछ चीज़ें हैं नहीं तो मैं उसको पहनूं, संभाल के नहीं रखूं। तो इसीलिए चांदी की पायल भी मैं अब पहनने लगी हूँ कंटिन्यू घर पे, जो जो कि आप वीडियो भी हमेशा देखते हो। और अब ये बिछिया भी मैं निकाल ली हूँ कि अब बिछिया भी मैं पहनूँगी रोज़ाना। तो बस आप लोगों को मेरी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करनी है। Thank you मेरी वीडियो को देखने के लिए। Bye bye.